आज हम सीखेंगे Long Division करना। तो सबसे पहले हमें एक इम्पॉर्टेंट बात सीख लेनी है कि भाग देते समय हमें सबसे पहले ध्यान रखना होता है कि जिस संख्या से हम भाग दे रहे हैं और इस संख्या में देते समय दो संख्याओं में भाग देना है। अगर दो संख्याओं में भाग नहीं जा रहा है तब उसके बाद हमें तीसरी संख्या को देखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। मुझे बारह का भाग देना है। अब पहली दो संख्याओं में, पहली दो संख्या हमारी कितनी है? अड़तीस। तो बारह का भाग अड़तीस में देंगे तो कितनी बार में जाएगा? बारह तीन छत्तीस। जितनी बार में जाएगा उसे हम इधर लिखेंगे। तीन बार में गया, तीन को इधर लिखेंगे। जितना आएगा उसे हम इसके नीचे लिखेंगे। तो कितना आया? छत्तीस। अड़तीस के नीचे लिखेंगे छत्तीस। अब क्या करेंगे? आठ से छः को क्या करेंगे? माइनस कर देंगे। तो कितना आएगा? दो। तीन से तीन आएगा, जाएगा, कितना बचेगा? कुछ नहीं। अब क्या करना है? बारह का भागा दो में लगाएंगे तो नहीं जाएगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा? इस छः को एट चीज यहाँ पर उतारना होगा। अब बारह का भागा छब्बीस में लगाएंगे तो कितनी बार में जाएगा? दो बार में। दो बार में जाएगा, दो को यहाँ पर लिखना है। कितना आएगा? चौबीस। चौबीस को यहाँ पर लिखना है। अब छब्बीस से चौबीस को क्या करना है? माइनस कर देना है। छः से चार जाएगा, दो बचेगा, दो से दो जाएगा, घटा। अब मुझे क्या करना है? बारह का भागा दो में जाएगा, नहीं जाएगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा? अगली वाली संख्या को यहाँ पर उतारना होगा। इस पाँच को हम यहाँ पर उतार लेंगे वैसे का ही वैसा। अब बारह का भागा पच्चीस में लगाना है तो कितनी बार में जाएगा? दो बार में। तो दो को यहाँ पर लिखना है, कितना आया उसे यहाँ पर लिखना है। चौबीस आया, चौबीस को यहाँ पर लिख देंगे। अब पच्चीस से चौबीस को क्या करेंगे? माइनस कर देंगे। पाँच से चार जाएगा, एक बचेगा, दो से दो जाएगा, कुछ नहीं। अब बारह का भागा एक में जाएगा नहीं, तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा? इस दो को यहाँ पर हमें एट तीज उतारना होगा। तो दो को यहाँ पर उतार लेंगे। अब बारह का भागा बारह में लगाएंगे तो कितनी बार में जाएगा? वन बार। तो वन को यहाँ पर लिखेंगे, बारह आया तो बारह को यहाँ पर लिखेंगे। अब माइनस कर देंगे, बारह से बारह जाएगा, कुछ नहीं बचेगा। तो मेरा फाइनल आंसर जो आएगा वो क्या आएगा? तीन हज़ार दो सौ इक्कीस। ये हमारा उत्तर हो जाएगा। इसी तरह की और Long Division आसानी से सीखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें। धन्यवाद।